मैं डॉक्टर बालेश्वर प्रसाद लोक स्मार्ट चैनल से तरोताजा ब्रेकिंग न्यूज के साथ आइए देखिए ब्रेकिंग न्यूज।
पैसे लेकर यात्रा करवा रहा था पेंट्रीकार मैनेजर। RPF ने दबोचा तो करने लगा मारपीट। महिला आरक्षी को भी नहीं बख्शा। बिहार के समस्तीपुर जंक्शन पर स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में पेंट्री कार कोच में बिना टिकट के यात्रा कर रहे दो यात्रियों को पकड़े जाने पर पेंट्री कार के सहायक मैनेजर ने बवाल कर दिया। उसने आरपीएफ कर्मियों के साथ धक्का मुक्की की, महिला आरक्षी के साथ भी बदसलूकी की। तीनों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। जयनगर से नई दिल्ली के लिए परिचालित होने वाली ट्रेन संख्या एक दो पाँच छह एक स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में पेंट्री कार के सहायक मैनेजर ने आरपीएफ मार्ग रक्षक दल के साथ धक्का मुक्की करते हुए असंसदीय भाषा का प्रयोग किया। यह घटना समस्तीपुर जंक्शन की है। इसके अलावा अवैध रूप से पेंट्री कार में यात्रा कर रहे दो यात्रियों को जबरन छुड़ा लिया। इतना ही नहीं, ट्रेन में चेन पुलिंग भी कर दी। इस कारण ट्रेन 10 मिनट तक रुकी रही। घटना समस्तीपुर जंक्शन पर मंगलवार रात्रि की है। सूचना मिलते ही आरपीएफ इंस्पेक्टर वेद प्रकाश वर्मा दलबल के साथ तत्काल मौके पर पहुँचे। यात्री सुविधाओं के मद्देनजर पेंट्री कार के कर्मियों को उक्त ट्रेन से समझा बुझाकर रवाना किया गया। रुपए लेकर पेंट्री कार में करा रहा था यात्रा। स्वतंत्रता सेनानी एक्सप्रेस में जयनगर से समस्तीपुर के लिए आरपीएफ टीम मार्ग रक्षण कर रही थी। इस दौरान आरपीएफ की महिला आरक्षी गार्ड ब्रेक की तरफ़ से इंजन की तरफ़ कोच के अंदर से जा रही थी। ट्रेन के पेंट्री कार में कुछ लोग सादे लिबास में यात्री के रूप में बैठे दिखे। महिला आरक्षी ने दोनों से पूछताछ करनी शुरू कर दी। दोनों की पहचान मधुबनी जिला के राजनगर थाना क्षेत्र अंतर्गत केथाई गाँव निवासी अमरेश झा के पुत्र कृष्णा झा एवं शिव शंकर मिश्रा के पुत्र राघव कुमार मिश्रा के रूप में हुई।